उबले होए अंडे खाने के बाद भूलकर भी ना खाई यह चीज़े वरना आपको भाई नुपसान जीलना पड़ेगा मस्कार दोस्तो हैल्थ करेल उपचार में आपका स्वागत है दोस्तो सर्द्या सुरू हो गई है और सर्द्यों में उबले होए अंडे खाना काफी जाता लोगों को पसंद होता है वैसे तो अंडे पूरे साल खाये जाते हैं लेकिन सर्द्यों में इसका सेवन सबसे जाता किया जाता है क्योंकि अंडे की तासिर गरम होती है और ये खाने में भी अच्छे लगते हैं साथी अंडे खाने से हमारे सरीर को प्रोटीन, कैल्सियम और ओमेगा 3 फेटी एसिड मिलता है जहां प्रोटीन हमारे सरीर की मास पीसियों को मजबूत बनाता है वही कैलसियम से हमारे दातों और हट्टियों को मजबूती मिलती है इसके अलावा अंडे खाने से हमारे सरीर को जरूरी अमीनो एसिड भी मिलता है जिससे हमारे सरीर का स्टैमना बढ़ता है अंडे खाने से ना केवल सरीर का स्टैमना बढ़ता है बलकि सरीर मजबूत ताकतवर होता है और साथी सरीर में इस पूर्थी भी बनी रहती है लेकिन आपको यह जान लेना बहुत जरूरी है कि अंड़ा अगर आपकी सेहत बना सकता है तो बिना जानकरी के इसका सेवन करना आपकी सेहत पिकाड़ भी सकता है जी हैं फ्रेंट्स बिना जानकरी के अंडा खाना आपकी सेहत के लिए नुकसान दायक हो सकता है क्योंकि फ्रेंट्स अंडे खाने के बाद कुछ ऐसी चीज़े होती है जिनका सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए वरना आपको भाई नुकसान हो सकता है तो अगर आप जानना चाहते हैं कि उबलेवे अंडे खाने के बाद किन-किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए तो इस वीडियो को लाट तक पुरा देखिए और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लग रही है तो इस वीडियो के लाइक जिरूर कर दीजिए तो चली जानते हैं कि उबलेवे अंडे खाने के बाद किन-किन चीज़ों का सेवन बोलकर भी नहीं करना चाहिए पहली चीज़े नीमबू उबलेवे अंडे खाने के बाद कभी भी गलतीजे नीमबू नहीं खाना चाहिए क्योंकि अंडे के साथ नीम्बू खाने से हमारे स्रीर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है फिर भी कुछ लोग अक्सर अपना टेस्ट बढ़ाने के लिए अंडे के साथ नीम्बू को डाल कर खाते हैं ऐसा करने से अंडा खाने में स्वादिस्ट लगने लगता है लेकिन आपको अंडे के साथ या तुरंत बाद नीम्बू का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से हमारे सरी के बलड वैल्स को नुक्सान पहुंचता है जिसकी वज़ा से दिल का दोरा पढ़ने का कत्रा बढ़ जाता है जो आपके लिए जानलावास आपित हो सकता है दोस्ते चीज़े मचली दोस्तों जब कभी भी आप उबले हुए अंडे खाए तो उसके तुरंत बाद कभी भी मचली का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर आप उबले हुए अंडे खाने के बाद मचली का सेवन करते हैं तो इससे आपकी तवचा खराब हो सकती है क्योंकि ये दोनों गरम ताशीर के होते हैं जिसकी बजाए से इन दोनों को साथ खाने से आपको इस किन से जुड़ी समस्याई जैसे चैरे पर लाल दाने, कील मौसे और सपेद दाग हो सकते हैं इसलिए आप कभी भी उबलेव अंडे खाने के बाद मचली का सेवन ना करें इसके अलावा अंडे खाने के तुरंद बाद किसी भी खट्टी चीट का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि जब आप अंडे के साथ या उसके तुरूंत बाद में किसी भी खट्टे पदार्त का सेवन करते हैं तो इससे आपको पेट से सम्मधित समस्याई जैसे गैस, कब्ज, आतों से सम्मधित प्रेसानी और पाचन सक्तिक कमजोर आदी हो सकती है इसके अलावा दिल के तुरिया खतरा भी हो सकता है तो अगर आप अपने सरी को स्वस्त और सहतमन रखना चाहते हैं तो उबलेवे अंडे खाने के बाद भूलकर भी इन चीजों का सेवन ना करे उम्मीद करता हूँ कि आपके जानकारी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करे साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को भी दबा दीजिए